हेलो एवरिवन, एनके एजुकेशन चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है BPSC TRE 3 का विज्यापन जारी हो गया है जिसमें विज्यापन संख्या 22-2024 है इसको जरूर not down करें क्योंकि विज्यापन संख्या एक बहुत important aspect होता है किसी भी भरती के लिए तो हर एक विज्यापन संख्या आपकी ये है आपको इसे not down करना है जिसमें सिक्षा विभाग एवं अनुसूचित जाती वा अनुसूचित जन जाती कल्यान विभाग यानि दो विभाग से विकेंसी निकली हुए एक सिक्षा विभाग ने और दूसरा है अनुसूचित जाती और जन जाती कल्यान विभाग से है तो पहले भी कल्यान विभाग ने सिक्षा विभाग के साथ मिलकर निकाली थी तब बस कैटेगरी का अंतर था यहाँ पर पिछडा वर्ग और अती पिछडा वर्ग था और अभी इस वाली टीरी 3 में अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती का है दोनोंने मिल कई है वेकेंसी निकाली है अब बिहार के अंतरगत विद्याल्या ध्यापक के पदो उपर न्युक्त हेतु सोयोग्य भारते उमीद्वारों से विट प्रपत्र में ओनलाइन आवेदन आमंत्रित किये जाते हैं यह आपका पूरी प्रिक्रिया है कि आवेदन पत्र भढ़ने से सम्मंदित थी और उनके निर्देश यहाँ पर है इसका भी आप स्क्रीन सोट ले ले रजिस्ट्रेशन आप 10 फरवरी यानि परसों से प्रारंब कर सकते हैं और भुगतान प्रारंब करने की थी 23 दो 2024 तक है यानि 23 फरवरी तक आप भुगतान यानि जो फीस है उसको कर सकते हैं विलंब शुल्क यानि अगर आप किसी कारणवस लेट हो जाते हैं तो लेट फीस के साथ आप 25 फरवरी तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं बिना लेट फीस के 23 फरवरी 2024 तक आप आवेदन कर सकते हैं अ चीज तक आपका आवेदन हो जाएगा ओनलाइन आवेदन प्रारंब करने की ति यानि आप कब से भढ़ सकते हैं यानि आप 10 तारिक से यानि परसो से आप ओनलाइन आवेदन करना प्रारंब कर सकते हैं यहाँ पर मैं आपको आपको बहुत परिशानी देगा इसलिए परसों से ही आप आविधन पिरक्रिया शुरू कर दें क्योंकि बहुत चीज़े होती है दीरे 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 उनमें टाइम लग जाता है और पता चला कि लास्ट डेट आगे और हमारा भी तक फॉमी फिल नहीं हुआ है इसलिए सांती पूरवक हर एक चीज़ को देख लेना क्योंकि सब्मेशन के बाद कुछ नहीं होगा किस तरीके से आपको फंबरना है हम अपने एक नेक्स्ट वीडियो बताएंगे क्योंकि अभी तो हमें आपको बताना था कि ऑफिशियल जो लैटर है वो जारी हो गया क्योंकि किसी भी देखने का जो तरीका है वो किसी की भी बातों में नहीं आना चाहिए पहल ऑफिशल लैटर देखना चाहिए इसलिए चीज न्यूस पेपर में वी आई है लेकिन मैंने आपको लैटर दिखाया जो की विभाग दोरा पीपीसी की साइट से मैंने इसे डाउनलोड किया है ता और लाइन आवेदन भरने की अंतिम्तिती पचीस दो यानि पचीस फरवरी तक लाश्ट है जाद समय भी नहीं दिया गया है ट्यारी थिरी के लिए कि बहुत समय है आपके पास बढ़ सके इसलिए जैसे ही आवेदन निकले परसों से आप भरना स्टार्ट कर दीजिएगा आगे देख लेते हैं कि उपरियुक्त विग्यापन के संबंद में विस्तरत सूशना विवर्णी जो भी जानकारी से रिगार्डिंग होगी आयोग की वेबसाट www.bps.bih.nic.in पर प्रदर्शित होगी इसी से मैंने इसे डाउनलोड भी किया है इसको भी आप नोट डाउन क आपको मिलेंगे आगामी इसी वेबसाइट के माध्यम से मिलने वाले हैं ओनलाइन आविदन भणने से संबंदित भी विस्तरत जानकारी आपको इस वाली वेबसाइट पर मिलेगी अगर और डिटेल में आपको चाहिए और डिटेल में क्या मैं भी इसे करूंगी और आप स्वें भी करके देख लो एक वारी से क्योंकि दिर्शा जो होते हैं बिना दिर्शा निर्देश के कोई भी फर्म नहीं भरना चाहिए तो ये वाली वेबसाइट अलग है थोड़ा उससे इसलिए इसको भी आप स्क्रीन सोट ले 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 और इसको भी सर्च करना अभ्यर्ती भी बिना किसी की बातों को भी उसने कहा तो मैंने सुन लिया मैंने स्वें ने पड़ा आप स्वें पड़ें भले ही सुना है देखें उसके बाद ही कोई करें क्योंकि ये सरकारी नौखरी का मामला है सुनी हुई बाते नहीं करनी चाहिए औफीशल लेटर पर आधारित ही प्रति एक चीज आपको करनी चाहिए नेक्स्ट अपडेट जो भी आता है मैं तुरंत चैनल के माधिम से बताने का प्रयास करूंगी